Good evening everyone, welcome to Gradeup. Okay, ठीक है। Good evening everyone, welcome to Gradeup. ठीक है, आप सभी का स्वागत है। तो आज एक वैकेंसी और भी आ गई है, ठीक है ना। This vacancy is for electrical, mechanical and civil engineering all the branches, मतलब सारी कोर ब्रांचेज जो अपनी सिविल इंजीनियरिंग की ब्रांच है और क्या कह सकते हैं अपनी मैकेनिकल है, इलेक्ट्रिकल है, तीनों के लिए वैकेंसी आई है। किसमें आई है? Assam electricity grid corporation limited में आई है। ठीक है, जान की खुशी होगी, ठीक है, कि भाई अगर मैं इसके अंदर देखूं, कुछ ज़्यादा बड़ा हो गया ये, ठीक है, ठीक है। देखिए इसमें दो कैटेगरी में वैकेंसी है, ये पूरा ग्राफ आपको दिख रहा होगा, ठीक है। ग्रुप कैटेगरी ए है और कैटेगरी बी है। कैटेगरी ए के अंदर Assistant manager इलेक्ट्रिकल की जो vacancies हैं, अनरिजर्व कैटेगरी में थर्टी नाइन vacancies हैं। Assistant manager मैकेनिकल के लिए पाँच है, सिविल के लिए पाँच हैं, इन आईटी वालों के लिए भी हैं चार, अच्छी बात यह है, ठीक है। और एचआर वालों के लिए भी, ठीक है, एचआर तो अपने से कोई मतलब नहीं है इंजीनियरिंग से, ठीक है ना। लेकिन उसके अंदर अगर बात करें तो ये देखिए, ये बीटेक वालों के लिए जो कैटेगरी ए में जो vacancies हैं ये बीटेक वालों के लिए, full time BTech electrical engineering में, मैकेनिकल में, सिविल में, या फिर कंप्यूटर साइंस या फिर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में आपका बीटेक होना चाहिए, ठीक है ना। और अगर कैटेगरी कैटेगरी बी में चले जाएँ तो देखो कैटेगरी बी के अंदर ये देखिए, ठीक है ना, जूनियर इंजीनियर, अरे ज़्यादा बड़ा हो जा रहा है, ठीक है, जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के लिए देखो, इलेक्ट्रिकल के लिए 89 vacancies हैं। तो जो बच्चे अभी तक थोड़ा सा सोच रहे थे कि यार इलेक्ट्रिकल के लिए वैकेंसी क्या कहते हैं कम आ रही है, तो अब एक मौका असम ने दिया है आपको, पावर ग्रिड के अंदर 89 vacancies दी हैं। Junior Manager मैकेनिकल के लिए 10 वैकेंसी है और सिविल के लिए चार वैकेंसी है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए तीन वैकेंसी। मतलब Assistant manager और Junior Manager सिविल के अंदर मिला के टोटल नौ वैकेंसी है, ठीक है ना। मैकेनिकल के लिए जो वैकेंसी है वहाँ पे क्या कहते हैं ऊपर भी अपने पास पाँच वैकेंसी थी, नीचे भी दस है, तो मतलब पंद्रह वैकेंसी मैकेनिकल के लिए है। और इलेक्ट्रिकल के लिए बहुत अच्छी है वैकेंसी, क्योंकि एट्टी नाइन यहाँ पे और थर्टी नाइन ऊपर है, ठीक है ना। तो लगभग लगभग आपका ये नब्बे और चालीस आपका हो जाएगा एक सौ तीस और वन थर्टी एट vacancies हो गई इलेक्ट्रिकल के लिए, ठीक है ना। लेकिन ये जो कैटेगरी कैटेगरी बी वाली वैकेंसी जो है ये डिप्लोमा वालों के लिए है, मतलब डिप्लोमा वालों के लिए भी वैकेंसी है, ठीक है ना, और बीटेक वालों के लिए भी वैकेंसी है। दूसरी बात, मैं इसके डिस्क्रिप्शन के लिंक में आप लोगों के लिए इसका पीडीएफ अटैच करा दूंगा, ठीक है, तो आप लोग वहां से भी डाउनलोड कर सकते हो। और मैं अपने टेलीग्राम चैनल टेलीग्राम चैनल पे आप मुझे सर्च कर सकते हो शुभम, मतलब सिविल बाय Shubham Sir के नाम से, ठीक है ना। मैं लिख भी देता हूँ यहाँ पे किस नाम से सर्च कर सकते हो, ठीक है, तो सर्च कर लेना। और डिस्क्रिप्शन में लिंक भी लगा होगा, आप कमेंट सेक्शन में भी लिंक देख रहे होंगे मेरे टेलीग्राम का आ रहा होगा, उसको ज्वाइन कर लेना। मैं अभी सेशन के बाद इसको डाल दूंगा, इसका पूरा पीडीएफ डाल दूंगा, तो आप आराम से बैठ के भी पढ़ सकते हो। लेकिन पहले मैं बता देता हूँ सारी बात, ठीक है, बहुत सारी बातें हैं इसके अंदर ऐसी, ये लो। इसके अलावा देख लेते हैं भाई, क्वालिफिकेशन की अगर मैं बात करूं तो क्वालिफिकेशन मैंने आपको बता ही दिया, ठीक है, कि भाई कैटेगरी ए के अंदर बीटेक वाले भर सकते हैं और कैटेगरी बी के अंदर डिप्लोमा वाले भर सकते हैं, और तीनों ब्रांचेस की वैकेंसी है, ठीक है ना। दूसरी बात, आपकी अगर आप कैटेगरी ए में मतलब इंजीनियरिंग के स्टूडेंट है, बीटेक वाले स्टूडेंट है, Assistant manager के लिए जब आप भरेंगे, Assistant manager की पोस्ट में आपको अगर भरना है तो आपकी एज कम से कम 21 साल होनी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा 44 ईयर्स होनी चाहिए। और अगर आप Junior Manager के लिए भर रहे हैं, जो कि आप क्या कहते हैं डिप्लोमा वाले भर सकते हैं, ठीक है, तो आपकी एज कम से कम अट्ठारह साल होनी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा फोर्टी फोर होनी चाहिए, ठीक है। मतलब आपके वो एज लिमिट भी बहुत अच्छी दी गई है जिसके हिसाब से आप भर सकते हैं। एक्सपीरियंस वगैरह की कोई बात नहीं है यहाँ पे, एक्सपीरियंस की कोई बात नहीं उत्पल की जी, ठीक है। एप्लीकेशन फ़ी की अगर मैं बात करता हूं तो एप्लीकेशन फ़ी जो है, देखिए जनरल के लिए और ओबीसी के लिए आठ सौ रुपये है, जनरल कैटेगरी के लिए आठ सौ रुपये फीस है और क्या कह सकते हैं ओबीसी के लिए भी आठ सौ है, एससी और एसटी कैटेगरी में चार सौ रुपये फीस है, ठीक है। ओके, थोड़ा ये स्मार्ट बोर्ड आजकल मैं बड़े दिनों बाद चला रहा हूँ तो इसलिए थोड़ा मुझे मुश्किल ही हो रही है। <laughs> ठीक है, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होगा भाई, देखिए इसमें ऑनलाइन टेस्ट होगा जिसमें सौ क्वेश्चन आएंगे, ठीक है ना, और सौ क्वेश्चन आएंगे तो भाई आ, उसके अंदर देखिए आ, दो पार्ट में पेपर होगा। Assistant manager का जब आप पेपर देंगे तो उसके अंदर आपकी नॉन टेक का पार्ट में general English, general aptitude, emotional intelligence और जनरल नॉलेज, ठीक है ना, ये सारे क्वेश्चन से मिला के चालीस क्वेश्चन होंगे। और कोर सब्जेक्ट से आपकी जिस भी ब्रांच से आप भर रहे हैं अपना, ठीक है, साठ क्वेश्चन कोर ब्रांच के होंगे, चाहे इलेक्ट्रिकल, चाहे मैकेनिकल, चाहे सिविल। और ऐसा ही पैटर्न इन्होंने Junior Manager में भी दिया है, ठीक है ना। टोटल टाइम जो मिलेगा आपको दो घंटे मिलेंगे, ठीक है ना। टोटल मार्क्स सौ मार्क्स का पेपर होगा, सौ क्वेश्चन होंगे, ठीक है ना। और इसका जो सिलेबस है वो भी मैं अभी आपको दिखा दूंगा, हालांकि मैं जब पीडीएफ आपको दूंगा तो इसकी वेबसाइट का लिंक नीचे दिया गया है, ठीक है ना, उससे आप क्या कर सकते हैं, इसका सिलेबस डाउनलोड कर सकते हैं अपने पास, ठीक है। और ऐसा करेंगे कि मैं डाउनलोड करके सिलेबस भी डाल दूंगा टेलीग्राम ग्रुप में, ठीक है। चलिए, अदर स्टेट के स्टूडेंट्स भी भर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, अदर स्टेट के स्टूडेंट भी भर सकते हैं। हर एक क्वेश्चन एक मार्क्स कैरी करेगा और अगर आप गलत आंसर करते हैं तो पॉइंट टू फाइव आपके माइनस भी हो जाएंगे, नेगेटिव मार्किंग भी है, ठीक है। दूसरी बात, जब आप इसका रिटन टेस्ट निकाल लेंगे तो रिटन टेस्ट निकालने के बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा और आपका एक इंटरव्यू भी होगा, वाइवा टाइप का होगा, अट्ठारह मार्क्स का, ठीक है ना, for the post of assistant manager, ये देखो, ठीक है ना, अट्ठारह मार्क्स का for the post of assistant manager and junior manager, ठीक है ना। तो ये भी ध्यान देना है कि भैया सिर्फ इसमें क्या है, सिर्फ रिटन टेस्ट नहीं है, रिटन टेस्ट के साथ साथ आपको Assistant manager और Junior Manager जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं अट्ठारह मार्क्स का वाइवा भी देना है, ठीक है। चलिए और भी देख लेते हैं और क्या बोला है इन्होंने।
जितनी काम काम की बातें हैं। अब देखिए बात पैसे की भी है भाई, क्योंकि तुम ये फॉर्म वॉर्म भरी क्यों रहे हो और ये जॉब वॉब लेना ही क्यों चाहते हो भाई, पैसा कमाने के लिए, ठीक है। तो Assistant manager की अगर मैं बात करता हूँ तो Assistant manager का जो पे स्केल है वो thirty seven thousand three hundred से लेके एक लाख बारह हज़ार, ग्रेड पे जो है चौदह हज़ार दो सौ के आसपास रहती है। इन टोटल अप्रॉक्सीमेट ग्रॉस आपकी Salary जो है वो सिक्सटी एट थाउजेंड मतलब सत्तर हज़ार पैंसठ हज़ार आ जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। और अगर मैं आपसे बात करता हूँ Junior Manager की पोस्ट में तो आपकी लगभग पचास हज़ार रुपये, ठीक है, forty nine thousand four hundred and nine दिया गया है, जो कि पचास हज़ार के आसपास की वैल्यू हो गई, पैंतालीस से पचास हज़ार रुपये हो गए, ठीक है। चलिए बाकी आपको ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए W W dot A E G L dot co dot in में जाना पड़ेगा, ठीक है। मैं इसको अप्लाई करने की वैसे खुल नहीं रही है, चलिए कोई बात नहीं। मैं सोच रहा था वेबसाइट खुल जाती तो मैं आपको दिखा भी देता इसकी वेबसाइट कैसी दिख रही है, ठीक है ना। ये इसमें नहीं खुल रही क्योंकि हमने ये ब्राउज़र में ब्लॉक कर रखी है, ठीक है ना। ये वापस कैसे जाएंगे, रीलोड नहीं नहीं ये खुलेगा नहीं, वो वो पीडीएफ खोल रखा था हमने, तो मैंने उसके लिंक से वेबसाइट खोली तो वो डायरेक्टली कुछ वेबसाइट खुल नहीं रही। इसको क्लोज़ कर दूँ, क्लोज़ नहीं हुआ ना, हाँ लेकिन हमने उसमें नोट में खोला हुआ था शायद इसको, किस में खोला था पता नहीं, चलो कोई बात नहीं उसी में खोल दे दो यार, ठीक है, इसी में मैं ओपन करके दिखा देता हूँ, ठीक है, सही है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो अपना Selection प्रोसीजर आपको पता है, डेट पता है, नेगेटिव मार्किंग है ये भी पता है, ठीक है ना, सारी चीज़ें इसमें लगभग लगभग हमें पता है। अब एक चीज़ मैं आपको इसमें और बता रहा था, ये थोड़ा सा मैंने आपका टाइम ख़राब कर दिया, हालांकि स्मार्ट बोर्ड पे मैं रोज़ पढ़ाता नहीं हूँ ना, ठीक है। हाँ, इन्होंने एक चीज़ बहुत ज़रूरी चीज़ में जो मुझे बताना चाह रहा हूँ, वो बहुत ज़रूरी चीज़ ये है, ठीक है, कि अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है, ठीक है ना, कोई प्रॉब्लम आती है तो कैसे पूछें, कैसे पता करेंगे इस प्रॉब्लम ये मेरे लिए सही है कि नहीं है, मैं फॉर्म भर सकता हूँ नहीं भर सकता हूँ। बहुत सारी प्रॉब्लम्स मैंने देखा है कि स्टूडेंट को अक्सर फेस करनी पड़ती है। तो अच्छी बात यह है कि इन्होंने एक चीज़ ये भी दी हुई है, क्या दी हुई है कि अगर आपको कोई भी क्वेरी होती है, any query related to online application, ठीक है ना, admit card, any other relevant support, कोई भी सपोर्ट आपको चाहिए तो आप अपनी बात को किस पे मेल करेंगे, आप अपनी बात को A P D C L help at the rate Gmail dot com पर क्या कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं, उनको बता सकते हैं, वो आपको रिप्लाई करेंगे, ठीक है। या फिर उनका टोल फ्री नंबर भी यहाँ पे दिया गया है, ठीक है ना, ये नंबर भी दिए गए हैं, इस पर कॉल भी कर सकते हो, ठीक है। तो अगर कोई बात रह जाती है, ठीक है, तो आप इस पर आराम से कॉल करिए, आराम से क्या करिए, अपनी बातचीत कर लीजिए कि भाई मेरी ये प्रॉब्लम है, क्या मैं भर सकता हूँ, मेरी ये परसेंट है, मैं ये मेरे मतलब दुनिया भर के आपके हो सकते हैं, बहुत सारे सवाल हो सकते हैं, तो वो आराम से इनसे पूछे जा सकते हैं। दूसरी बात कि भाई अगर मैं बात करता हूँ तो मैं आपको ब्राउज़र खोल के दिखाता हूँ, इनका जो सिलेबस है इनकी वेबसाइट पे दिया गया है, ठीक है ना। इनकी वेबसाइट क्या है, AEGCL, ठीक है ना, ठीक है। और ये लो, खुल क्यों नहीं रहा, खुल जा, ये ये देखो वेबसाइट खुल गई, ठीक है ना। इस वेबसाइट के अंदर देखिए, इस वेबसाइट के अंदर अगर मैं बात करूं तो देखो इन्होंने यहाँ पे पूरा recruitment for assistant manager and junior manager दिया हुआ है। इसमें देखिए यहाँ पूरे सिलेबस के लिंक दिए गए हैं कि भैया अगर आप इलेक्ट्रिकल से Assistant manager के लिए भर रहे हैं, ठीक है, इलेक्ट् सिविल से भर रहे हैं या मैकेनिकल से, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से, जिस भी ब्रांच से आप रिस्पेक्टिव इस पोस्ट के लिए भर रहे हैं, आप यहाँ से इसका सिलेबस डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है ना। Junior Manager के लिए भर रहे हैं तो जैसे कि मैं आपके लिए Junior Manager सिविल पर क्लिक कर देता हूँ, ये देखिए पूरा सिलेबस खुल गया। तो अगर डिप्लोमा लेवल के हैं civil engineering, strength of material and theory of structure से सवाल आएंगे, वाटर रिसोर्स इंजीनियरिंग से आएंगे मतलब हाइड्रोलॉजी और इरीगेशन से आएंगे, फ्लूइड मैकेनिक्स है इसके अंदर, सॉइल मैकेनिक्स है मतलब जिसको जियो टेक्निकल इंजीनियरिंग कहते हैं, हाईवे एंड रेलवे दोनों है, ठीक है, और इसके अलावा सर्वेइंग है, स्ट्रक्चरल डिज़ाइन है मतलब आरसीसी है, और इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग है, ठीक है ना। तो ये जैसे इसमें पूरा सब्जेक्ट और पूरा सिलेबस इसके अंदर दिया गया है, ठीक है। कोई भी प्रॉब्लम होती है इसके अलावा आपको तो आप आसानी से क्या कर सकते हैं, इसका सिलेबस डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी इसके अलावा इन्होंने अपनी पूरी पूरी जानकारी इन्होंने यहाँ पे दी हुई है, ठीक है। आप इस फॉर्म को जो है 9 दिसंबर से लेके 18 दिसंबर के बीच में ही भरना है, ठीक है ना। मतलब आपको करीब 9-10 दिन मिलते हैं बस फॉर्म को भरने के लिए, तो तुरंत भर के ख़त्म करो इसको, ठीक है ना, और बढ़िया तरीके से तैयारी करो, ठीक है। जेईई फाउंडेशन में कॉन्सेप्ट क्लासेस कर रहे हैं, ठीक है, अपना तैयारी करो और कर लेंगे, ठीक है। बाकी मेरी मेल आईडी सब लोग याद रखना, मैं मेल आईडी भी लिख देता हूँ अपनी यहाँ पे, ठीक है। कोई प्रॉब्लम होती है उसमें मेल कर सकते हो, हालांकि इन्होंने क्वेरी नंबर दिया हुआ है उस पर कर लेना, ठीक है ना। अब ये मत पूछना मुझसे कमेंट कर मेल करके सर एडमिट कार्ड कब आएगा, एडमिट कार्ड मेरा काम नहीं है भाई बताना, ठीक है ना। Shubham A double G dot A double G A R W A L Agarwal at the rate gradeup dot com, ठीक है। तो ये काम किसका है, अगर आपको कोई सीरियस मान लेते हैं अपने पढ़ाई वढ़ाई को लेके प्रॉब्लम है तो आप मुझे मेल कर सकते हो, ठीक है ना। अन्यथा तो उन्होंने अपना क्या दिया हुआ है, आपको हेल्पलाइन नंबर दिया हुआ है, ठीक है। और ये मैं मेल आईडी थोड़ी सी और जूम करके आपको दिखा देता हूँ, ये A P D C L help at the rate Gmail dot com, ठीक है ना, बहुत अच्छे, ठीक है। इसके अलावा आपकी कोई भी प्रॉब्लम हो, जितनी भी बातें हमने यहाँ पे करी इसके अलावा, तो आप इस पर मेल करके उनसे पूछ सकते हैं और वो आपको रिप्लाई करके बता देंगे कि भाई कब एडमिट कार्ड हो सकता है, कब एग्जाम की डेट हो सकती है। हालांकि उन्होंने अभी एग्जाम की डेट नहीं दी है, ठीक है। चलिए अपना ख्याल रखिए, इसी तरह से आगे बढ़ते रहिए, ठीक है। कोई बात होगी, ठीक है, तो हम मेल आईडी है हेल्प क्वेरी के लिए, अपना मेल करिए, पूछ लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। चलो तो भाई सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल सबके लिए वैकेंसी बढ़िया चल रही है। और इसके अलावा मैं देख रहा हूँ विनीत कुमार जी सिविल के लिए बेकार है, अच्छा कुछ नहीं से तो अच्छा ही है, और सबसे ज़्यादा वैकेंसी तो सिविल में ही आ रही है, ठीक है। बंद कर दो, चलो।